नमस्कार दोस्तों आप से को बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल अभी जीटेक इंडिया में और मैं आपको होशन दोस्त अभी जीट कि दोस्तों पहले तो आप अगर इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप इस चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कर लीजिये और यहां पर बैल आइकन है इसको दबा लीजिये यहां परisha है नौटिफिकेशन को on कर लिजे और save कर दीजे ताकि हर नौटिफिकेशन जो मैं upload करूँगा वो आपको आसानी से मिलते रहें वो भी जल से जल तो दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं अपना ट्यूटोरियल आज का आज हम लोग बात करेंगे कि कैसे हम लोग आधार कार्ड डाउनलोड करते हैं UIDAI से तो चलिए देखते हैं दोस्तों कैसे इसको करते हैं पहले तो हम लोग इस साइट को open कर लेंगे अपने ब्राउजर पे UIDAI.gov.in इसको open कर लेंगे और यहां पे go कर देंगे उसके बाद डाउनलोड आधार पे क्लिक करेंगे हम लोग एक new page खुलेगा जिसमें आपको यह आधार का link आएगा यह dialogue box एक आया है जिसमें बोल रहा है कि आपका जो letter और password है वो पहला चार letter या तीन letter जो भी है वो capital में होना चाहिए और last का date of birth का year होना चाहिए तो आप सुरेश कुमार हैं अगर तो SURE capital में और 1990 इसका date of birth का year यह डाल सकते हैं नहीं तो साई कुमार है तो SAI के क्योंकि SAI लग रहा है वहाँ पहला तीन letter है और K क्योंकि चार letter होना चाहिए साई के 1990 या फिर P कुमार अगर है तो PKU P.KU होगा ठीक है P.KU कुमार सारा English का capital letter में होगा अगर आपका नाम रिया कुमार है तो तो RIAK1990 होगा अगर रिया ही है Q1 और 1990 है अगर date of birth का year तो RIAK1990 होगा ठीक है तो देखते हैं दोस्तों हम लोग इसको कैसे करते हैं सबसे पहले अपना हम लोग अधार का enrollment ID अगर है हमारे पास तो वो mention कर देंगे और उसका time mention कर देंगे कितना बजे और कितना तारिक को वो हम लोग register कराएं थे अपना नाम अपना pin code फिर image जो capture दिया हुआ है इसको हम लोग यहां पर निचे में लिखेंगे mobile number get OTP करेंगे तो get OTP करने के बाद आपका mobile पे OTP password आएगा वही password को 6 लेटर का password है इसको यहां इंटर OTP में क्लिक करना है और validate फिर डाउनलोड आप कर सकते हैं अपने आधार काड के PDF को और इस तरह से आधार का एक अधार ID अगर है आपके पास तो अधार ID अपना इंटर कीजिए full name अगर आपका नाम सुरेश कुमार है तो यहां पर सुरेश कुमार टाइप करेंगे अपना यहां पर टाइप करेंगे क्लिक करेंगे इसको ओटीप के लिए क्लिक करते ही है आपके मोबाइल नंबर जो आपने दिया है उस पर एक मैसेज आएगा और उस मैसेज को आप यहां पर ओटीप के जरीए इंटर्क कीजिए और उसका वैलिडेट और डाउनलोड पर क्लिक करके डाउनलोड कर रखते हैं दोस्तों अगर यह आपको हेल्प करता है इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि आने वाले हर अपड आने देओ को लिएजड़ कि कीजिए और सुर्प्सक्राइब का का वाले हर वाले हर आने वाले हर शेलिए